तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ झटपट बन जाने वाली बहुत ही टेस्टी और आसान सी रेसिपी स्नैक्स की। तो आप देख कर ही पता लगा ले रहे होंगे दोस्तों कि कितनी क्रिस्पी बनी है। ये देखिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ले लिया एक पैन। पैन में मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया, करीब दो चम्मच, और उसमें मैंने डाल दिया है जीरा। जीरा जैसे ही क्रैकल हो जाए, इसमें मैंने डाल दिया है कटी हुई हरी मिर्च और इन्हें अच्छे से हम भून लेंगे। जब ये हल्का सा भुन जाए तो फिर हम यहाँ पर इसमें डालेंगे करीब दो बड़े चम्मच तिल। तिल डालने से स्नैक्स का रंग रूप और स्वाद दोनों ही निखर कर आता है, तो आप इसे ज़रूर ऐड करें। और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स आप जितना तीखा खाते हैं उसके अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लें। और उसके बाद फिर इसे अच्छे से भून लेंगे करीब दो मिनट। तो दो मिनट भुनने के बाद मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है एक ग्लास पानी। तो एक ग्लास पानी यहाँ डाल देंगे। और पानी में जैसे ही उबाल आने लगे तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को ग्रेट कर लिया था, उसे यूज़ किया है। तो यहाँ पर मैंने इसे ग्रेट करके अच्छे से वॉश कर लिया था और उसके बाद हम इसे इसका सारा पानी निचोड़ कर इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर मैंने इसमें डाला है कटे हुए हरे धनिया के पत्ते और फिर इसमें हम डाल देंगे एक कप करीब सूजी बारीक वाली। और सूजी डालने के बाद तुरंत ही हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, लगातार चलाते हुए, नहीं तो इसमें लम्स बन जाएँगे। तो इस तरीके से हम चलाते रहेंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम रख सकते हैं आप। मैंने यहाँ पर फ्लेम को अभी लो रखा है क्योंकि इसमें चलाने में से बहुत दिक्कत आती है, बाद में आप इसे थोड़ी सी तेज़ कर लें आँच को। और उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करके एक डो का शेप बना देंगे। तो देखिए बिल्कुल इस तरीके से डो बन जाता है। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाए तो एक हम यहाँ पर थाली ले लेंगे और उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे और इस तरीके से डो को एक शेप दे देंगे। तो यहाँ पर मैंने स्क्वायर शेप दे दिया है और इसे चाकू से कट कर लेंगे इस तरीके से। तो आप यहाँ पर अपने मनपसंद शेप में इसे काट सकते हैं। तो मैंने इस शेप में इसे काटा है। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती होगी दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। तो इस तरीके से सारे डो को हमने काट लिया और डीप फ्राई के लिए तेल रख दिया। तो यहाँ पर मैंने सरसों तेल का ही यूज किया है। तो उसमें एक एक करके जितना आपकी पैन या कढ़ाई में आ जाए इसे हम डाल देंगे और इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे चलाते हुए। हाई फ्लेम पर हमें इसे करना है दोस्तों, लो टू मीडियम पे नहीं है। और ये देखिए कितना बढ़िया रेडी हुआ है, बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये स्नैक्स। तो आप इसे कुछ भी नाम दे सकते हैं, पोटैटो स्नैक्स या फिर sooji Snacks, कुछ भी। तो सूजी और पोटैटो की वजह से ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है और इसमें जो तिल डाला हुआ है, तिल की वजह से भी ये बहुत टेस्टी लगता है, इसका स्वाद थोड़ा सा इन्हेंस हो जाता है और चिली फ्लेक्स से ये देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। तो आप इसे किसी भी डिप के साथ एंजॉय करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।